Hello guys, welcome back to my channel. आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है CPU and its part. तो आज हम CPU की डिटेल्स पढ़ेंगे और इसके क्या पार्ट, कौन कौन से पार्ट्स हैं, इनको हम डिस्कस करेंगे। What is CPU? CPU इसकी एब्रीवेशन होती है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक है। और brain of the computer इसे कहा जाता है क्योंकि ये मेन यूनिट होता है किसी भी कंप्यूटर का, ठीक है। इसके बगैर कंप्यूटर की वर्किंग जो है वो इम्पॉसिबल होती है। Its working is to take input, process the data and gives output in useful information. इसका काम क्या होता है कि इनपुट लेता है और उसको उसके ऊपर वर्किंग करता है, उसको प्रोसेस करता है डाटा को, और फिर हमें एक यूज़फुल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है आउटपुट के तौर पे। All computers must have CPU। उसी बार हमारे पास आ जाते हैं parts of CPU। Central processing unit is consist of two parts. First is arithmetic and logic unit, second one is control unit. तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि arithmetic and logic unit क्या होता है। It executes all arithmetic and logical operations. इसमें क्या होता है कि सारे जो भी हम इनपुट देते हैं उसमें जो arithmetic and logical operations perform करने के लिए दिए जाते हैं उसको ये प्रोसेस करता है, उस पर वर्किंग करता है। The operations are as follows. Addition करते हैं हम, सब्सट्रैक्शन करते हैं, उसके बाद हमारे पास मल्टीप्लिकेशन आ जाती है, डिवीजन आ जाती है एंड लॉजिकल ऑपरेशंस आ जाते हैं। अच्छा, ये एडिशन, सब्सट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, ये तो आपको पता है कि ये अरिथमेटिक ऑपरेशन होते हैं, ठीक है। ये अरिथमेटिक ऑपरेशन है and the logical operations are क्या होते हैं? Logical operation can use the comparison of numbers, letters और स्पेशल कैरेक्टर्स, ठीक है। लॉजिकल ऑपरेटर्स में क्या होता है कि ये जो है ना वो लॉजिकली हमें बताता है, ठीक है। जो हमारे पास अरिथमेटिक ऑपरेशन होते हैं, इजीली हम टू नंबर्स को थ्री नंबर को ऐड करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, सब्ट्रैक्ट करते हैं, सारा कुछ कर लेते हैं। लेकिन लॉजिकल ऑपरेशन में क्या होता है, हमने किसी टू नंबर्स में कंपेयर करना होता है। जैसे हम कंपैरिजन कर सकते हैं कि ये चीज़ इससे बड़ी है, छोटी है, ठीक है। ये सारे जो है ना ये लॉजिकल ऑपरेशन में आते हैं। जब फर्स्ट हम करें 3 is less than 5, ठीक है, ये एक हमने लॉजिकल ऑपरेशन लगाया, ठीक है। अब ये लॉजिकल क्या बात है कि वो कहे हाँ भाई ठीक है, 3 जो है वो 5 से लेस है। तो ये सारा कुछ जो है ना इसमें आ जाता है कि ये कंपेयर करता है कि नंबर्स को, डिफरेंट नंबर्स को, लेटर्स को या कुछ करेक्टर्स को। अब कंपैरिजन की एक और एग्जांपल दिया है कि डेली लाइफ की एग्जांपल से कि सीट्स अवेलेबल ऑन ट्रेन, ठीक है, नंबर ऑफ सीट्स, ठीक है, जैसे ट्रेन पे नंबर ऑफ सीट्स हों, फर्ज कर लें 50 सीट्स हैं, ठीक है, और अवेलेबल और जो ले ली गई हैं वो 30 हैं, ठीक है। तो is not equal to 30, ठीक है, इक्वल टू या not equal to 30, तो हमें पता है कि ठीक है 30 जो ले ली गई हैं और 50 हैं, तो 20 हमारे पास अवेलेबल हैं। तो ये कंपैरिजन जो है ये लॉजिकल ऑपरेशंस में आ जाता है। नेक्स्ट हमारे पास आ जाते हैं कंडीशंस ऑफ लॉजिकल ऑपरेशंस। अब लॉजिकल ऑपरेशंस में कंडीशंस कौन कौन सी कंडीशन होती हैं, ठीक है, मतलब मैंने इधर डिस्कस किया equal to condition, less than condition, greater than condition. Equal हमने इधर not equal to किया, equal to not equal to both आ जाती हैं इसमें, ठीक है। लेस देन कंडीशन आती है, ग्रेटर देन कंडीशन आती है, ये हमने पीछे डिस्कस कर लिया। मतलब लेस देन इक्वल टू है, मतलब हमारे पास अगर 50 सीट्स टोटल हैं किसी ट्रेन पे और अवेलेबल 50 ही ले ली गई हैं, ठीक है, तो ये इक्वल टू 50 है, यानी कि इधर ज़ीरो मतलब कोई भी जो है एक्स्ट्रा सीट नहीं बची है, तो ये इक्वल टू कंडीशन आ जाती है कि वो कंपैरिजन करेगा और हमें आउटपुट प्रोवाइड कर देगा। Less than condition 3 is less than 5 और ये कंपेयर करेगा इन दोनों को, क्या 3 लेस देन 5 है, तो हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा ट्रू, ठीक है। लॉजिकल है, ग्रेटर देन जो है 5 is greater than 2, ठीक है, तो कंपेयर करेगा एंड then हमें बता देगा कि ये ट्रू है, 5 is less than greater than 2। Next हमारे पास आ जाता है the second part of CPU, control unit. It controls the flow of information, ठीक है। ये कोई भी इंफॉर्मेशन यानी कि कंप्यूटर की कोई भी वर्किंग है, ठीक है, जो कंप्यूटर वर्क कर रहा है उसमें जिस जिस फेज से डाटा गुजर रहा है या जो जो वर्किंग उसकी हो रही है, जो भी उस डाटा का फ्लो है, जो भी उस इंफॉर्मेशन का फ्लो है, उस सब को वो कंट्रोल करता है, ठीक है। कंट्रोल यूनिट का ये वर्किंग है, मेन जो काम है। It doesn't execute program by itself, it directs other part of the system to do so. Control unit जो है वो खुद से सारे प्रोग्राम्स को एग्जीक्यूट नहीं करता या खुद से सारे को मैनेज नहीं करता, इसमें डिफरेंट पार्ट्स होते हैं, ठीक है, जो इसमें ही मौजूद होते हैं, उसके थ्रू जो है ये वर्किंग उनको जो है वो थोड़ा थोड़ा डिवाइड कर देता है काम, वो बाकी पार्ट्स जो हैं वो भी इस फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन को कंट्रोल करते हैं। इनमें बसेस आ जाती हैं। Buses are used to control the flow of information computer system, ठीक है।
कंप्यूटर्स में वायर की फॉर्म में या फिर हम कहते हैं लाइंस की फॉर्म में होती हैं यूज़ बसेस, ठीक है। तो ये जो हैं ये हर बसेस जो है वो उसको डिफरेंट टास्क प्रोवाइड होती जाता है और हर बस जो है वो एक अपने डिफरेंट टास्क पे बनी होती है स्पेशल, उस पर हर बस का डिफरेंट काम होता है, वर्किंग होती है। तो ये कंट्रोल करते हैं फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन को कंप्यूटर सिस्टम में। तो सबसे पहले देखते हैं हम बसेस होती क्या हैं। सिस्टम बस आ जाती है हमारे पास। CPU must be able to communicate with all the devices, ठीक है। CPU को जो है ना कम्युनिकेशन, ज़ाहिर है अगर कंप्यूटर हम यूज़ कर रहे हैं तो उसमें जब तक डिवाइसेस एक दूसरे से कम्युनिकेट नहीं करेंगे हमें कुछ आउटपुट ये नहीं मिलेगा, कुछ उस कंप्यूटर का यूज़ नहीं हमें पता चलेगा, सिर्फ मिलेगा ही नहीं कुछ। तो CPU जो है उसको ज़ाहिर है ज़रूरत पड़ती है कि तमाम डिवाइसेस से वो कम्युनिकेट करे। यहाँ पे बसेज यूज़ होती हैं, buses acts as communication channel between the devices. ये वर्क करती हैं ऐसा कम्युनिकेशन चैनल, ठीक है। ये मुख्तलिफ डिवाइसेस को एक दूसरे में कम्युनिकेट करने में मदद करती हैं, ठीक है। Buses are wires in computer system. ये वायर्स होती हैं या हम कह सकते हैं कि लाइंस होती हैं कंप्यूटर सिस्टम में, जो कि एक जगह से दूसरी जगह इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती हैं, डिफरेंट डिवाइसेस के दरमियान में कम्युनिकेशन प्रोवाइड करती हैं। There are three types of buses. First one is data bus, address bus and control bus. अब ये तीनों जो है हम डिटेल से करेंगे कि होती क्या है। तो फर्स्ट वन हमारे पास आ जाती है डेटा बस। डेटा बस क्या है? कॉमन बस, ठीक है। डेटा बस जो है वो कॉमन टाइप ऑफ बस है, ठीक है। ये आम डेटा बस जो है ये हम कह सकते हैं कि मेन बस है, ठीक है। जब तक डाटा को ये हैंडल करती है, ठीक है, डाटा को लेके जाती है दूसरी जगह से दूसरी जगह। कॉमन इसलिए है क्योंकि डाटा का फ्लो जो है, डाटा वो है वो मेन चीज़ है, तो डाटा बस जो है वो मस्ट होनी चाहिए, तभी डाटा हमारा जो होगा वो एक्ट करेगा, फ्लो करेगा कंप्यूटर में। It carries data, ये जो है डाटा को लेके जाती है एक जगह से दूसरी जगह कंप्यूटर सिस्टम में। It contains parallel group of lines. ये जाहिर है बस है तो इसमें लाइंस होती हैं, ये वायर्स कह सकते हैं हम, ये होती हैं, ठीक है। पैरेलल ग्रुप ऑफ लाइंस होती हैं, number of lines. Number of lines affect the speed. जितनी ज़्यादा लाइंस होंगी उतनी ज़्यादा डाटा ट्रांसफ़र की स्पीड ज़्यादा होगी। एन इलेक्ट्रिकल पाथ, ठीक है, एक इलेक्ट्रिकल पाथ है ये एक इलेक्ट्रिकल पाथ है जो प्रोवाइड करता है कनेक्शन computer CPU को, मेमोरी को और इनपुट आउटपुट डिवाइसेस को, ठीक है। हम कह सकते हैं कि ये जो है CPU, memory और इनपुट आउटपुट डिवाइसेस को एक दूसरे से कनेक्ट करता है, ठीक है। क्योंकि कोई भी डाटा अपने पास जो डाटा लेके जा रही होती है वो CPU में जाती है, उस पर प्रोसेसिंग होती है, उस फिर हमें आउटपुट मिलती है। Then वो डाटा मेमोरी में सेव होता है, वो डाटा मेमोरी में सेव होता है, ठीक है। और इनपुट आउटपुट डिवाइसेस के थ्रू जो है वो हमें डाटा वर्किंग हो रही होती है, ठीक है, हम कमांड्स दे रहे होते हैं। तो हम कह सकते हैं कि ये एक दूसरे को कनेक्ट करता है क्योंकि इन तीनों का एक दूसरे से रिलेशन क्रिएट हो रहा है, तो कम्युनिकेशन मस्ट है। नेक्स्ट हमारे पास आ जाते हैं address bus. It carries address information. तो ये एड्रेस बस होती है जो CPU से प्रोवाइड की जाती है। ये जो है वो स्पेसिफिक एड्रेस प्रोवाइड कर देता है कि ये एड्रेस है किसी भी डाटा का, वहाँ से जो है वो आप जो है वो डाटा को ले CPU में। या ये कह सकता है कि जो डाटा प्रोसेस हो के आउटपुट हमें मिली है उस डाटा को जाके फलां एड्रेस पे जो है वो मेमोरी में स्टोर कर दो। तो ये एड्रेस बस की वर्किंग होती है। It connects only CPU and memory, क्योंकि ये मेन वर्किंग CPU और मेमोरी की हो रही होती है, एड्रेस की बात हो रही होती है, तो एड्रेस का रिलेशन जो हमें पता है कि मेमोरी से होता है, क्योंकि या तो ये CPU और मेमोरी, या तो CPU से डाटा मेमोरी में स्टोर होता है या फिर मेमोरी से CPU में डाटा गेट होता है, ठीक है। CPU gate करता है या फिर इसको स्टोर करवाता है मेमोरी में। तो ये हमारे पास आ गए एड्रेस बस। और वैसे number of lines determines the maximum number of memory address, ठीक है। जितनी ज़्यादा अब एड्रेस बस की जितनी ज़्यादा बसेस होंगी, जितनी ज़्यादा मतलब लाइंस होंगी, जितनी ज़्यादा वायर्स होंगी, उतना ही जो है वो मैक्सिमम नंबर ऑफ डाटा जो है उसका एड्रेस जो है वो प्रोवाइड किया जा सकेगा, या फिर एड्रेस को दे दिया जाएगा one at a time, different data का एड्रेस जो है वो प्रोवाइड कर दिया जा सकता है। The next one is control bus. Control bus क्या होता है? It controls information from CU. CU mean control unit. Control unit में मौजूद ये कंट्रोल बस जो है वो क्या करती है कि इंफॉर्मेशन को कंट्रोल करती है, ठीक है। देखती है कि इंफॉर्मेशन क्या अपनी डेस्टिनेशन तक क्या सही से पहुंच गया है, या फिर उसको पाथवे प्रोवाइड करती है ये कि किस डायरेक्शन में जो है वो डाटा ने फ्लो करना है।
या फिर एरर्स को सोल्यूशन, अगर कोई एरर आ जाता है तो वो डायरेक्टली जो है वो प्रोवाइड करती है, मैसेज डिलीवर करती है कि डाटा फ्लो के दौरान जो है वो एरर आ गई या कुछ भी। मतलब इसका काम क्या है कि ये डाटा को मैनेज करती है during data flow. It determines data processing, ठीक है। CPU is useless without control bus. CPU जो है कंट्रोल बस के बगैर जो है वो किसी भी काम का नहीं है, क्योंकि कंट्रोल बस नहीं होगी तो डाटा को नहीं पता होगा कि वो किस डायरेक्शन में जाए किस में नहीं। तो control bus provides destination for data to flow and control bus जो है क्योंकि वो डायरेक्शन प्रोवाइड करती है डाटा बस को, इसलिए जो है इसकी अहमियत बहुत ज़्यादा है किसी CPU में।